धम अपदम के संबन में कुछ कहूं, इसके पहले अभी सुर रहे थे, देवेंद्र जी का रहे थे, कि ब्रामन परंपरा के बिरोध में ही बुद्ध ने अपनी आवाज उठाई, लेकिन बड़ी शालीनता से, लेकिन कवीर और कवीर पंथ की बातों को जब सुनते हैं, तो किसी वर्ग के खिलाब जाते हैं, ये उनका कहना सही हो सकता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, कि बुद्ध स्वय में एक छत्री परिवार से आये, एक राजा के लड़का थे, और छत्रीयों का और ब्रामनों का बहुत करीब से सम्मन्ध था, ब्रामन छत्रीयों को उस प्रकार से नहीं सताते से, जिस प्रकार से शुद्रों को सताते थे, क्योंकि छत्री उनकी रक्षा करते थे, ब्रामनों की उनको दान भी देते थे, संबंध भी पहले छत्रियों से जब बातें आते ही साधिवी करनियत छत्री से उससे उससे सुद्र के इतनावे नहीं लेते थे इसलिए उनमें उनका अनभव नहीं रहा कि कभी ब्रामणों द्वारा किसी प्रकार कोई उनको उनका शोषण किया गया हो सहज ढंक से अपनी बाते फिर दूसरी बात सबकी अपनी वेक्तिगत बाते होती है सुभावगत होता है लेकिन जहां तक कभीर और कभीर पंध में अधिक्तम लोग जो थे ब्रामण वर्गतों बाद में आये होंगे कभीर के बहुत बाद कभीर स्वयम किस प्रकार से सताय जाते थे कहे जाते थे और उसके बाद की परंपरा तो करीब से समझते थे कि किस प्रकार से ब्रामण वर्ग जो समानने लोगों को पिछड़े वर्गों को किस प्रकार से सोशन कर रहे हैं और अपनी बातें वो कहा दिये, वो बातें सब संकलित हुई, बुद्ध परमपरा में ही देखो आगे चल कर, जब ब्राम्मन ये आए, अमबेट कर आए, वो भी तो बुद्ध परमपरा कही हुई आखिर में, लेकिन जब उनको सताय गया था, और तब उनकी आवाज सुन ली तो कुछ भी नहीं मानते फिर, कुछ भी नहीं मानते, क्यों? उनको पता था, वो उसका अनभाव किये थे, इसलिए बातें आई होंगी, मुझे ऐसा लगता है, और मैंने जैसे कहा बीच में कि ये व्यक्तिकत अपनी मान्यता भी होती है, अलग-अलग व्यक्तिका, अलग- और उनकी आवाज निश्चित रूप से उनमें शालिंता थी, लेकिन कभीर की आवाज में भी ब्रामणों की कहीं कहीं, विशेष्ता बताई गई है, विरोध भी बताई गई है, और उनके अंदर भी शालिंता थी, मिठी वाणी की विशेष्ता उन्होंने भी कहीं है, लेक होगा मैं जहां तक समझता हूँ कि ये बात रही होगी बारहाल फिर से चर्चा कल लेंगे कोई बात होगी तो पुफवग्गो मैं आज ग्यारवी गाथा है न पुफगंधो पटिवात मेती न चंदनम तगर मलिकावा सतंच गंधो पटिवात मेती सब्बा दिसा सब पुरिसो पवाती न पुफगंधो पटिवात मेती पुफगंधो पुष्प की गंध न पटिवात मेती वायू से उल्टे नहीं चाती यदि पुरब में फुलों की बाग हो और पुरब से हवा आए तो वो गंध हमारे तक आएगे लेकिन यदि पस्चिम से हवा बाह रही हो तो फुल की गंध हमारी और नहीं जाएगे वो पस्चिम की और चली पुरब की और चली जाएगे तथाकत बुद्ध कहते हैं पुश्प की सुगंद वाईव की उल्टी दिसा में नहीं जाती ना तगर न चंदन तगर मल्लिकावा न चंदन न तगर और न मल्लिका की गंद वाईव के विप्रीत जाती है परंतु सतंज, सज्जनों की गंधो, सुगन, पटिवात मेती वायू की प्रतिकूल दिशा में भी जाती है सब पुरिसो, सत्पुर्सों की सुगन सब बदिशा, सभी दिशाओं में पवाती फैलती है यह वर्ग ही है पुश्प वर्ग और उश्का उधान दे करके बातें बताई गई है यहाँ बात है, सत्पुर्सों की सुगन सब दिशाओं में फैलती है बस्तुता सब दिशाओं में ही नहीं बल्कि सब देश और सब काल में संसार के पुराने महापुर्सों की सिद्ध आज भी है नहीं है तो क्या हुआ बल्कि काल जितने बीते जाते हैं उनके महत्यों को लोग समस्ते चले जाते हैं और भिन्न देश में हो कोई बात नहीं भारत में नहीं जन्मा लेकिन बाहर में भी कोई जन्मा हो और संत सुभाव मानवता के हित के लिए उनका जीवन हो उनकी भी सुगंदी है बिन्न देश काल में आत्म सैयमी पुरुष यदि न हुए होते और आज न हो और आगे न होते रहें तो फिर सामानली लोगों को जो आध्यात्मिक सिक्छा है आध्यात्मिक सहारा कौन देगा कोई तो है इसलिए मनुष्य यदि कोई सद्गुण को धारण करता है अच्छे पत्पे चलता है पर हित के लिए काम करता है तो उसकी महिमा लोग सभावीक समसते हैं यहाँ पर तथा गत्पुद्ध कह रहे है पुष्प की शुगंद वायू की उल्टी दिसा में नहीं जाती और न चंदन तगर तथा मल्लिका चंदन तगर और मल्लिका ये तीन सुगंधित वस्तुओं के नामा है चंदन के बार में तो जानते ही है प्रशिद्ध है तगर एक वरिक्ष जिसकी जड़ गंध द्रब्य के रूप में काम देती है और कोकन तथा अफगानिस्तान आदी में ये होती है मल्लिका बेले की जाती का एक सफेद और सुगंधित फुल नाम है नाम कुछ भी हो बात यहाँ पर है पुष्प की सुगंध या कोई भी सुगंधित द्रब्य वह एक दिसा में उल्टी दिसा में नहीं जाती है लेकिन महापुर्शों की सुगंध सज्जनों की सुगंध सभी दिसाओं में जाती है सज्जनों की सुगन उल्टी दिसा में भी जाती है हर आदमी को एक सहारे की जुर्रत होती है बहुत कम लोग होते हैं जो दूसरों से सहारा लिये बगैर अपना काम कर ले अध्यात्मिक साधना का काम कर ले जहां तक बुद्धर कवीर की बात आती है तो जिन बातों को लेकर के बुद्धर कवीर की महिमा आज है उनके पीछे उसकी परंपरा नहीं थी लेकिन इसका मतलब नहीं कि पुराने कुछ विचारकों का उनको सहारा नहीं मिला उनको सहारा मिला इसलिए मनुष्य को एक आधार जीये शुक्षान्ती कहां से मिले, कैसे हो, क्यों, मनुष्य कोई केवल भोतिक पदार्थ हो और एक मशीन हो जिसको तेल पानी देदो, बस चले गए ऐसा नहीं है, कि इसको रोटी, कपड़े और आवास देदो, बस काम चले ये जीवन निर्वाहिक वस्तुवे हैं, जिनकी आवश्यक्ता तो है, लेकिन मनुष्य की असली खुराग आत्मग्यान है, आत्मशान्ती है, प्रेम और विश्वास है और वह ग्यान जिससे आत्मशोधन हो, आत्मश्थिति हो जीवन में मन की पूरी शांती सरवोच चुपलब दिये और वह आत्मग्यान और आत्मसोधन से ही संबव है यह सारा ग्यान उन महापुर्शों की जीवन साधना से उत्भूत है जिनोंने अपने आपको आत्मग्यान तथा आत्मसोधन में समर्पित कर दिया है ऐसे महापुर्शों की रहनी तथा अनभूती और अनभूपूर्ण वानी की सुगंद सभी देश, काल और दिशाओं में फैलती है फूल की सुगंद वायू की दिशा में ही चलती है लेकिन छड़ी खोती है फूल मुर्जा गया फूल सुगंद खतम लेकिन यदि संद का सरीर नहीं भी रह गया तो भी उनकी महिमा है और उनकी विचारों की सुगंदी अभी भी है पवित्र पूर्शों की पवित्र रहनी और वानी की सुगंद सब देश, काल तथा दिशाओं में फैलकर कल्यान आर्थियों का इस्थाई कल्यान करती है जब भूती आवश्यक्ताओं की पूर्ती हो जाती है तो मनुष्य कुछ और सोचता है क्यों? अभी भी लगता है कि अंदर से अपूर्णता है, माशूस होने लगता है और इसी लिए कुछ और ढूंडता है इसा मसी ने भी जो कहा कि यू कैंड नाट लिव बाई ब्रेड अलोन सिर्फर रोटी से जिन्दा नहीं रह सकते और चाहिए, ये शरीर की खुराख है हमें मानसी खुराख चाहिए, आत्मिक खुराख चाहिए और वो कोई दे, वे अब हम उनके साथ रहना पसंद करते हैं जो हमसे प्रेम करता है, जो हमें अच्छा महसूस कराता है जो हमें विश्वास दिलाता है, जो हमारे प्रगरती में सहयोग करता है ये मानसी खुराख है, प्रेम हो, सम्मान हो, विश्वास हो और निरंतर जो हमारी आलोचना करे हमको डाट, फटकार, गाली, गुपता, मार, पिट करे कब तक रहेगा कोई आत्मी अब केवल भोतिक, खुराग दे दे भोजान, पानी, कपड़ा, लत्ता, सब दे दे लेकिन प्रेम न मिले, सनेह न मिले अध्यात्मी का धार न मिले, नहीं टिक पाएगा इसलिए इसकी आवश्यक्ता है और एशे महापुर्शों की आवश्यक्ता सब समय रही, आज भी है, आगी भी रहेगे चंदनम, तगरम, वापि, उप्पलम, अथवस्सिकी एत्यसम, गंद जातानम, शील गंधो, अनुत्तरो बारवी गाता है चंदनम, तगरम, वापि, चंदन, तगर, अथवा उप्पलम, अथवस्सिकी, कमल, या, बेला, तथा जुही हो इत्यसम, गंद जातानम, इन सब गंध के प्रकारों से कई प्रकार के नाम लिए, चंदन, तगर, कमल, अथवा वापि, बेले का फुलो या जुही का इन सभी गंधों के प्रकारों से, शील गंधो, अनुत्तरो शील की गंध सर्वत्तम होती है, दुद्द कहते हैं, कि यह जो पेड़ पौधे या सुगंधि, जो त्रभी हैं, उसकी सुगंधी है है, ठीक है, लेकिन शील वान, शील की जो शुगंध है, वो शर्वत्तम है किसी व्रिग्ज, लता, गुल्म, आदी के फूल, काश्ट, जड़, आदी से निकलने वाली गंध, भोतिक है उसका उप्योग क्या है, दे तक क्या है, अच्छा लगा हाँ ठीक है, मन को थोड़ी दर के लिए प्रसनता देती है वात्रणों को सुवासित रखते हैं, लेकिन शील की गंध, अनुक्तर है, अनुक्तर का मतलब, जिसके समान अन्य कुछ ना हो, जिसके समान अन्य कुछ ना हो, सर्वत्तम शील का रथ, कई बार पढ़े सुने हैं, शबरतनों की खान, कवीर की वानी में हैं, शील वान सबसे बड़ा शबरतनों की खान, तीन लोग की संपदा रही शील में आन, शील का रथ है, सदगुणों का समुच्य शील वान राग द्वेश भिहीन तटस्त होता है, सील में सारे सुभाचार पवित्र रहनी तो सदगुणा आते हैं, अतेव पवित्र रहनी सबसे बड़ी सुगंध है, शील का सहज अर्थे दिम देखें, दूसरी के हित की चिंता, बस, अपने द्वारा किसी भाती दूसरो को कष्ट न पहुंचे, ये जिसके मन में भाव है, वो शील का पालन कर रहा है, वो शील का पालन कर रहा है, बाहर से कोई बहुत मिठा हो, लेकि अंदर में किसी की परती कटता हो, और ये भाव होक उनका नुक्षान हो, नहीं है शील का पालन, नहीं है, शील की सुगंध सर रोत्तम होती है और वो पता चल जाता है यदुध है वो पता चल जाता है हम सब के भीदर में कुछ सब के भीदर में ऐसे सयंद्र लगे हुए है हर आदमी के भीदर में जुट पकड़ने के यंद्र लगे है सब के भीदर है और वो पकड़ लेता है वो महसूस होता है किसी न किसी सरीर मैंने कहा न कई बार कहा सरीर की भासा है वो आँख से निकलती है चेहरे से निकलती जो आवाज निकलती ही न वो आवाज के साथ में उसका भाव भी निकलता है क्योंकि आदमी केवल आवाज नहीं भेशता है अपने आपको भी प्रेशित करता है और वो चला जाता है चला जाता है वो ट्रांस्मिट भी करता है तो रिशिप भी करता है हर आदमी केवल यह नहीं कि ट्रांस्मिट करता हो रिशिप भी करता है रिशिवर भी है वो इसलिए शील बहुत महत्तो पूर्णा है एक गाथा और कहूं तेरवी गाथा है अपमत्तो अयम गंधो या अयम तगर चंदनी योचे शील वन्तम गंधो वाती देवेश उत्तमो जो यह तगर चंदन आदिकी गंध फैलती है अयम गंधो या भोतिक गंध या अयम यो अयम जो यह तगर चंदन की गंध है अपमत्तो अल्ब मात्र है योचे शील वन्तम गंधो और जो शील वन की गंध शील वान की गंध है उत्तमो उत्तमा यह देवेश देवताओं तक वाती फैलती है बहुत लोग देव लोग मानते हैं आज भी मानते हैं कि कोई देव लोग है वहाँ देवता रहते हैं बद्धों में भी है जैनों में भी है यह उनकी माननेता है बस्तुता है सज्जन ही देवता है शीलवानों की शुगन सज्जनों में फैलती है संतों की शुगन सजजनों में फैलती है दुरजन को पसंद ही नहीं आएगा दुरजन तो शीलवानों तथा उनकी गंद से अपने को अलगी रखना चाहते हैं सजजन मनुष्री शीलवानों की संगत करना चाहते हैं और उनके सद्गुणों से लाव उठाते हैं यहाँ पर सरल रूप से जो तताकरत बुद्ध क्या कर रहे हैं जो भौतिक सुगंध है उसका आयाम थोड़ा है सीमीत है लेकिन आध्यात्मिक सुगंध बहुत विराठ है उसका आयाम बहुत विराठ है ख्यालाया आप लोग भी देखे होंगे बुद्ध शिरियल बुद्ध और ये शोद्रा का संबन जानते हैं मामा और बुव का संबन एक के मामा दुसरी की बुव ऐसे ही संबन था तो ये शोद्रा बचपने से आती रही और बुद्ध के सांथ सुभावी के रूप से उनकी जो लगाओ थी उनके साथ खेलना कुदना मिलना अब बड़ी हो गई थी सिधारत भी बड़े हो गई थे देवतत भी बड़े हो गई थे और सुधरा बड़ी हो गई थी आई तो फूल लाए उनके देने के लिए सिधारत भी लाए और देवतत भी लाए देवतत एक टोकरा भारके लाए शीर और सिधारत एलाए एक फुल लाए, सहनिक्याय कमल, या किसी का फुल लाए, कमल का फुल लाए, और वो भी देना चाहे, लेकिन सिधारत के दिय हुए फुलको स्विकार करती है, और उसकी महिमग आने लगी, उसने कहा, एक फुल की इतनी महीमा गा रही हो देवदत ने कहा इतना मैं टोकरा भरफ के फुल दिया हूँ इसके बारे मैं कुछ नहीं बोल रही हो तो उन्हें ने कहा क्या कोई अंतर है फुल में उन्हें पूचा क्या कोई अंतर है फुल में ये सुद्र ने ने कहा कि वैसे अंतर तो नहीं है वैसे अंतर तो नहीं है फूलों में लेकिन अंतर है क्या अंतर है आपने फूल अपने नौकरों से मंगवाया है करमचारियों से मंगवाया है और सिधार्त स्वेम फूल लेकर के आए जाकर के और तब तक उनके पैर में किच किसी नौकर से फुल्मंगवाना स्वयम जाके तोड़ के लाना भाव क्या है बताईए क्या गया भीतर में ये है सुगंदी ये है सुगंदी इसलिए आध्यात्मिक शुगंद कायाम विराठ है जब हम अपने भी जीवन में इस प्रकार अपने जीवन में शदबुणों का समुच्य करेंगे तो निश्चित रूप से हमें सकुन मिलेगा और दूसरों को लाव होता है ये तो सिकंडरी भी है ये बात की बात है लोग मही माग आप गुरदेव जी नहीं रहा गए अब मही म इन को क्या फाइदा होगा? कोई फाइदा नहीं है उनको उनको कोई इससे लə나 देना नहीं है इसलिए जो नें यह काम किया उनका लाब तो हो गया लेकिन ऐसे लोगों से और लोग लब लेने वाले मिल जाते हैं सहय बन लगी